दोस्तो साल 2008 में कलर्स टीवी पर प्रसारित हुआ सीरियल उत्रन तो आप सभी ने देखा ही होगा जिसमें हमें कई कलकार अभिने करते हुए नजर आई थे जिन्होंने अपने किरदार और अपने हरेक अंदाज से दर्सकों को दिवाना बना दिया था तो वहीं इस सीरियल मे नजर आई इक्षा और तपस्या की जोरी भी कुछ कम नहीं थी जिसके बीच में हमें एक दोस्ती की मिसाल देखनी को मिली थी और इसी जोरी में नजर आई चाइल्ड एक्ट्रिस ने दर्सकों का खूब दिल जीता था जिसकी वज़े से वो काफी फेमस हो गई थी लेकिन दोस्तों इस सीरियल को परदे पर आए आज 14 साल हो चुके हैं पर क्या आप जानते हैं कि उत्रन सीरियल में नजर आई दोनों बाल कलाकार आज कहां है क्या करती है और कैसी दिखती है सायद नहीं जानते होंगे और इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इसी सव तपस्या का किरदार निभाने वाली बालकलाकार के बारे में तो उनका असली नाम इसीता पांचल हैं जिनका जन्म एक दिसंबर 1998 को मुंबई में हुआ था जिसके चलते इनकी सारी पढ़ाय लिखाई भी यहीं से पूरी हो रही है बात करें इनके एक्टिंग करियर की तो बत जिसके बाद इन्होंने एक विवाह ऐसा भी रामादा सेवियर और भूत एंड फ्रेंड जैसी फिल्में भी दी हैं वहीं अब बात करें इक्षा के किरदार को निभाने वाली बालकलाकार की तो उनका असली नाम इस पर्स खंचंदानी हैं जिनका जन्म 11 अक्टूबर 2000 को लास नगर में हुआ था पर इनकी पढ़ाय लिखाई मुंबई से कंप्लीट हो रही हैं बात करें इनके एक्टिंग करियर की तो इन्होंने अपने एक्टिंग करियर की सुरवात साल 2007 में आए सो दिल मिल गए से की थी जिसमें इन्होंने स्वीटी की भूमी का निभाई थी पर इन्हें भी असली पहचान दिलाने वाला सो उतरन ही हैं जिसमें इन्होंने इक्ट्छा के मासूमियत भरी अंदाद से हर किसी के दिल में अपने लिए खास जगह बना ली थी जिसकी वज़े से ही इन्हें आगे परवरी CID और गुलाल जैसे टीवी सोज में काम करने का म को अमसीं हमशीह उन्हें हें बाथ करें उनके आज की तो बता दे सीरियल में अटपश्ययं के भूल का लनाकाल इसिता पान, आurst है काफी बिद्रेसिशम न बात करें इनकी निजी जिन्दगी की तो बता दे ये फिलहाल अभी सिंगल है पर अपने माता-पिता के साथ मुंबई में रहती है जहां रहते हुए आज इन्हों ने एक्टिंग को छोड़ दिया है सेरियल में इच्छा की भूमिगा निभाने वाली स्पर्च खान चंदानी भी आज अपनी 21 साल की उम्र पार कर चुकी है जिसकी वज़े से ये भी काफी बरी हो चुकी है और इसलिए जहां सो में फ्रॉक और दो चोटी में काफी मासूम सी देखी गई थी तो वहीं आज ये काफी स्टाइलिस का प्रेकेरी करती हैं इसके साथ इनका हेर स्टाइल भी पूरी तरह बदल चुका है जिसकी वज़े से अब ये काफी सुन्दर नजर आने लगी है बात करें इनकी निजी जिंदगी की तो बता दे फिलहाल ये अभी सिंगल है और मुंबई में अपनी फै राए पर ही फोकस कर रही है तो दोस्तों आप इस पर्स खांचंदानी और इस सिता पांचाल के आज के आज के बारे में जानकर आप क्या कहना चाहेंगे आप हमें अपनी राए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुरी ऐसी